Five questions that beer biceps should have asked S Jaishankar. भारतीय यूट्यूबर Ranveer Allahbadia A K beer biceps ने भारतीय विदेश मंत्री s jaishankar का interview लिया है और उस interview में कुछ बेहद हल्के सवाल पूछे हैं जिनको कि वेग कहा जा सकता है और s jaishankar के आंसर्स भी उतने ही वेग थे। Ranveer Allahbadia कोई पत्रकार नहीं है और उनका जो background रहा वो ऐसी वीडियो बनाते रहे हैं जिसमें ये कहते थे, बच्चों को बताते थे, यंगस्टर्स को बताते थे कि लड़कियों को कैसे पटाएं, लड़कियों को कैसे इंप्रेस करें, लड़कियों को कैसे ना टर्न ऑफ करें। तो ऐसे आदमी को विदेश मंत्री ने क्यों interview दिया और उस लड़के ने, उस Ranveer Allahbadia ने इतने हल्के सवाल क्यों पूछे? दरअसल मोदी सरकार influencers को एंगेज करना चाहती है ताकि यंगस्टर्स तक उसकी रीच बढ़े। तो Ranveer Allahbadia उस influencers की कैटेगरी में आते हैं। Ranveer के 5 मिलियन से ज्यादा यूट्यूब पर सब्सक्राइबर्स हैं और ट्विटर पर उनके 5 लाख के करीब फॉलोअर्स हैं। इंस्टाग्राम पर 1 मिलियन के करीब उनके फॉलोअर्स जल्द ही हो जाएंगे। और Ranveer इस कैटेगरी में, इन्फ्लुएंसर की कैटेगरी में आते थे, इसलिए उनको interview मिला। तो Ranveer ने अजीब सवाल जो s jaishankar से किए हैं और s jaishankar ने उनको interview दिया है और उनके आंसर्स भी उतने अजीब और इंटरेस्टिंग थे। Ranveer ने interview के स्टार्टिंग में ही कहा कि जो s jaishankar हैं उन्होंने इंडिया की ग्लोबल स्टेज पर रीब्रांडिंग कर दी है, रीराइट कर दिया उस ब्रांड को, इंडिया ब्रांड को। तो उनके ऊपर कॉम्प्लीमेंट्स की जो बारिश थी s jaishankar पर, Ranveer Allahbadia ने कर दी है। पत्रकारिता में यह होता है कि अगर आप किसी का interview करते हैं, किसी लीडर का interview करते हैं, तो वो क्वेश्चन सामने वालों को काटे, उसको चुभे वो क्वेश्चन, और उससे ऐसे सवाल पूछने होते हैं। लेकिन Ranveer तो कोई जर्नलिस्ट नहीं है, वो तो इन्फ्लुएंसर है। तो उन्होंने ये कहा कि s jaishankar कैसे व्यक्ति हैं, हम देखते हैं कि वो shorts और रील्स में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, वो एग्रेसिव उनका जो रिएक्शन होता है, तो आप विराट कोहली और आप यंग इंडिया के एग्रेसिव फेस हैं। और इसके अलावा ये भी कहा कि यंग इंडिया आपके लिए चीयर करना पसंद करता है, जब हम देखते हैं कि आप जो विदेशी मुल्क हैं उनके लीडर्स को कैसे आप जवाब देते हैं। इसके अलावा beer biceps ने यह भी कहा कि क्या आप में भी कोई सिक्स सेंस है। s jaishankar से यह सवाल पूछा कि क्या आपकी कोई सिक्स सेंस है। इसके अलावा ये भी कहा कि हमें पता है कि जियोपॉलिटिक्स में मनी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, पैसा मैटर करता है, तो आपकी क्या एडवाइस होगी यंगस्टर्स को, स्पेशली एंटरप्रेन्योर्स को। तो इसके अलावा ये भी कहा कि आपने जो नमस्ते की थी, जो बिलावल अली भुट्टो को की थी, पाकिस्तानी विदेश मंत्री को, तो आपकी इंटरेक्शन क्या थी। इसके अलावा आपकी चाइनीज foreign minister के साथ कैसी इंटरेक्शन होती है, आपके करंट चैलेंजेस क्या हैं। इसके अलावा क्वांटम कंप्यूटिंग के बारे में सवाल पूछा गया।
बट ये पूरी तरह वेग क्वेश्चंस थे। और अब मैं पांच सवाल बताने वाला हूं जो beer biceps को भारतीय यंगस्टर्स के ये बिहाफ के ऊपर s jaishankar से पूछने चाहिए थे। सबसे पहले इंडिया का सबसे बड़ा चैलेंज है जो फॉरेन पॉलिसी के मैटर पे हम कहें तो फॉरेन पॉलिसी के फ्रंट पे कहें तो वो चाइना है। तो इंडिया जो है 26 के करीब जो पेट्रोलिंग पॉइंट्स है उनको एक्सेस इंडिया का बंद हो चुका है। 65 पेट्रोलिंग पॉइंट्स में से 26 जो पेट्रोलिंग पॉइंट्स है उनका एक्सेस इंडिया को नहीं रहा। तो गलवान में 2020 में आपको पता होगा कि 20 के करीब भारतीय जवान शहीद हुए थे, चाइनीज के साथ झड़प हुई थी। अब जब एनिवर्सरी थी इसी जून में, तो उस वक्त जो चाइनीज थे उन्होंने ट्विटर के ऊपर वो जो ब्रूटल वीडियोस थी, जो फोटोज थी, उनको पोस्ट करना शुरू कर दिया था भारत को ह्यूमिलेट करने के लिए। तो गलवान इंसिडेंट के बाद भारत और चाइना में जो नेगोशिएशंस चल रही हैं वो किस स्टेज पर पहुंची हैं, क्या इंडिया को दोबारा उन पेट्रोलिंग पॉइंट का एक्सेस मिलेगा, उस जगह का एक्सेस मिलेगा जिसको बारे में कहा जा रहा है कि चाइना ने उस जगह पर कब्जा कर लिया है। इसके अलावा दूसरा जो बड़ा सवाल यह पूछा जाना चाहिए था कि क्या इंडिया का जो ट्रेड गैप है चाइना के साथ, पिछले साल भारत का चाइना के साथ ट्रेड गैप 100 बिलियन डॉलर का रहा है, 100 बिलियन से ज्यादा का ट्रेड था, 100 बिलियन का ट्रेड गैप रहा है। तो क्या इंडिया के पास क्या कुछ ऑप्शंस हैं उस ट्रेड गैप को घटाने के लिए, क्या कम करने के लिए, और सरकार क्या कुछ चीजें कर रही है। इसके अलावा beer biceps को यह भी एक बात पूछनी चाहिए थी s jaishankar से कि जब पाकिस्तान की बात आती है तो s jaishankar का बड़ा एग्रेसिव रिएक्शन रहता है, बहुत एग्रेसिव रिस्पॉन्स देते हैं, तो ऐसे दिखाते हैं कि हम बहुत ज्यादा पावरफुल हैं। तो लेकिन जब चाइना की बात आती है तो वो चुप क्यों कर जाते हैं। स्मिता प्रकाश जो एएनआई की एडिटर हैं, उन्होंने s jaishankar के साथ एक interview किया था, एक पॉडकास्ट टाइप, तो उसमें s jaishankar ने कहा था कि चाइना की इकोनॉमी बड़ी है, हमारी इकोनॉमी चाइना के मुकाबले छोटी है, स्मॉल इकोनॉमी है, तो क्या मैं उनके साथ, मैं पागल हूं कि क्या उनके साथ जाके लड़ाई करूं। तो is not a question of reaction, is a question of common sense. That is what S Jaishankar had said to Smita Prakash. उसके बाद s jaishankar की फजीहत हुई थी, जो मिलिट्री वेटरन थे, उन्होंने कहा था कि आपका जो एक डिफीटिस्ट माइंडसेट है। तो beer biceps को यह पूछना चाहिए था कि जब चाइना की बात आती है तो आप लड़ने की जब बात आती है तो आप ये क्यों कह देते हैं कि हमारी इकोनॉमी कम है इसलिए हम उनके साथ नहीं लड़ सकते। जो एक चाइनीज, जो एक वॉर के ऊपर लिखने वाले काफी बड़े फिलोसफर रहे हैं सन जू, वॉर स्ट्रेटेजी के ऊपर उन्होंने एक किताब लिखी है आर्ट ऑफ वॉर। उनका यह कहना था कि appear weak when you are strong and strong when you are weak. तो s jaishankar क्यों अपनी वीकनेस को पब्लिकली एक्सेप्ट क्यों कर रहे हैं, एएनआई की interview में क्यों एक्सेप्ट कर रहे हैं? तो ये एक सवाल उनसे पूछा जाना चाहिए था। इसके अलावा s jaishankar से एक सवाल और भी हो सकता था कि इंडिया चाइनीज जो जर्नलिस्ट है उनको वीजा क्यों नहीं दे रहा, और जो ऑलरेडी इंडिया में जर्नलिस्ट है चाइनीज उनका वीजा क्यों एक्सटेंड नहीं कर रहा।
और सेम क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए था कि चाइना भी सेम चीज क्यों कर रहा है, वो भी भारतीय पत्रकारों का वीजा क्यों नहीं बढ़ा रहा और नए पत्रकारों को वीजा क्यों नहीं दे रहा। ये दोनों देशों की जो एक आपसी टसल है उसमें दोनों देशों के पत्रकारों को क्यों घसीटा जा रहा है, क्योंकि जर्नलिज्म है जो इंफॉर्मेशन का फ्री फ्लो होना चाहिए, तो उसमें ये लोग क्यों रुकावटें दोनों कंट्रीज क्यों डाल रही हैं और पत्रकारों का जो रिपोर्टिंग का एक राइट है उसको क्यों कर्टेल किया जा रहा है। इसके अलावा beer biceps को एक और सवाल पूछना चाहिए था कि 2014 के बाद से जब से मोदी सरकार आई है, पहले पाकिस्तान को एंगेज करने की कोशिश हुई, उसके बाद से पाकिस्तान को आइसोलेट करने की बातें होती रही हैं कि पाकिस्तान को आइसोलेट कर देंगे, लेकिन अभी तक पाकिस्तान आइसोलेट क्यों नहीं हुआ? उसकी रशिया और चाइना क्यों सपोर्ट कर रहे हैं? चाइना भारत का दुश्मन मुल्क माना जाता है, लेकिन रशिया तो भारत का दोस्त माना जाता है, और अब रशिया पाकिस्तान की सपोर्ट क्यों कर रहा है? तो यह सवाल एक पूछा जाना चाहिए था जो नहीं पूछा गया। क्या यह भी सवाल पूछा जाना चाहिए था कि क्या इंडिया पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिशें करता रहेगा या फिर अब उसके साथ उसको एंगेज करने की भी कोशिश होगी कि बहुत हो चुका है, अब इनको एंगेज करके देखते हैं। अगर पाकिस्तान के साथ ट्रेड इंडिया को हो तो उसके साथ क्या फायदा हो सकता है, क्योंकि Ranveer अपने आप को एंटरप्रेन्योर बताता है तो उसको ट्रेड के पर्सपेक्टिव से भी देखना चाहिए था कि अगर पूछना चाहिए था कि अगर पाकिस्तान के साथ इंडिया की पीस होती है तो ट्रेड में क्या कुछ फायदा हो सकता है दोनों देशों के एंटरप्रेन्योर्स को, ये एक सवाल हो सकता था। इसके अलावा यह भी पूछना चाहिए था कि अगर इंडिया और इंडिया की पाकिस्तान और चाइना के साथ टू फ्रंट वॉर हो जाती है तो ऐसे में इंडिया कहां स्टैंड करेगा? क्या रशिया इंडिया की हेल्प करेगा? क्योंकि रशिया चाइना का एलाई है, उनको चाइना और रशिया एक दूसरे पर डिपेंड है, और जैसे जैसे रशिया का आइसोलेशन बढ़ रहा है, वेस्टर्न सैंक्शंस लगे हुए हैं, वॉर चल रही है यूक्रेन में, तो उसकी डिपेंडेंस चाइना पर और ज्यादा बढ़ रही है। तो अगर इंडिया की वॉर कल को चाइना या पाकिस्तान के साथ होती है, टू फ्रंट वॉर होती है, तो ऐसे में रशिया का क्या रोल रहेगा, रशिया का क्या रिस्पॉन्स रहेगा? क्या रशिया आज की तरह इंडिया को ऑयल की सप्लाई देता रहेगा या फिर बंद हो जाएगी, आर्म्स की सप्लाई मिलती रहेगी या फिर बंद हो जाएगी? ये एक सवाल अच्छा हो सकता था। इसके अलावा ये भी पूछा जाना चाहिए था कि भारत का एक और पड़ोसी मुल्क है अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान में तालिबान आ चुका है, तो अब तालिबान को क्या इंडिया फ्यूचर में एंगेज करेगा? क्योंकि अभी तालिबान के पास वहां पावर है, क्या उसको रिकॉग्नाइज किया जाएगा? इंडिया के इंटरेस्ट है जो अफगानिस्तान में, क्या उनको बचाने के लिए फ्यूचर में तालिबान के साथ कोई बात हो सकती है? क्या कोई बात बैक चैनल्स के जरिए चल रही है भारत के हितों के लिए? तो यह भी एक सवाल पूछा जा सकता था। इसके अलावा एक बड़ा सवाल यह भी हो सकता था कि मिडिल ईस्ट में बड़े चेंजेस हो रहे हैं, वेस्ट एशिया में बड़े चेंजेस हो रहे हैं, सऊदी और अरब और ईरान के बीच कुछ जो एक पीस कुछ हद तक हो रही है, यमन की वॉर बंद हो चुकी है, सीरिया को दोबारा अरब लीग में लिया जा चुका है, ये अलग अलग देश हैं जो वेस्ट एशिया के, जो एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे थे, वो एम्बेसीज रीओपन कर रहे हैं, फ्लाइट शुरू हो रही हैं। तो ऐसे सिनेरियो को इंडिया कैसे देखता है, इंडिया को इससे क्या फायदा हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है, ये सवाल भी एक पूछा जा सकता था। Beer biceps को ये क्वेश्चन भी पूछना चाहिए था कि मोदी सरकार दावा करती है कि भारत ग्लोबल पावर बन चुका है, सुपर पावर है, मोदी जी कहते हैं कि भारत तो विश्व गुरु है, लेकिन जब कोई अंतर्राष्ट्रीय संस्था कोई रिपोर्ट जारी करती है भारत में, चाहे वो प्रेस फ्रीडम की बात को लेकर हो, डेमोक्रेसी की फ्रीडम की बात हो, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात हो, जो माइनॉरिटीज पर अटैक्स की बात हो, जब ऐसी कोई रिपोर्ट आती है, कोई हेल्थ इंडेक्स आता है, भुखमरी पर इंडेक्स आता है, उनकी कोई रिपोर्ट छपती है जिसमें इंडिया का नंबर हमेशा की तरह खराब रहता है, तो भारत सरकार इतना एग्रेसिवली रिएक्ट क्यों करती है? मतलब कोई प्रेस फ्रीडम की रिपोर्ट आती है तो भारत सरकार का रिएक्शन इतना एग्रेसिव क्यों होता है कि हम इस रिपोर्ट को नहीं मानते, ये तो भारत के खिलाफ बायस्ड है। माइनॉरिटीज पर रिपोर्ट आती है कि ये तो देश के विरोधी जो ताकतें हैं वो देश को डिफेम करने, बदनाम करने में लगी हुई हैं। एक सुपर पावर एक रिपोर्ट से क्यों डर जाती है? ये एक बड़ा सवाल पूछा जा सकता था कि अगर इंडिया सुपर पावर है, सब कुछ अच्छी चीजें चल रही है, तो आपका कोई रिपोर्ट आती है, कोई एक नॉर्मल रिपोर्ट आ रही है जो प्रेस फ्रीडम की बात करती है, फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करती है, डेमोक्रेसी का इंडेक्स आता है, या माइनॉरिटीज के ऊपर अटैक्स की बात होती है, तो आपका स्टैंड क्यों इतना एग्रेसिव होता है? मतलब आप क्यों नहीं उस बात को बचा पा रहे? आप तो सुपर पावर हैं, आप तो ग्लोबल पावर हैं, आप तो विश्व गुरु हैं, तो आप एक रिपोर्ट से क्यों डर जाते हैं? तो ये सवाल हो सकते थे। लेकिन Ranveer जो एक beer biceps है, तो उनका जो क्वेश्चंस का जो लेवल था वो बहुत न्यूनतम स्तर का कह सकते हैं कि बहुत कम छोटे लेवल के सवाल थे, जो कि मतलब जिनकी कोई सेंस नहीं बनती, वेग क्वेश्चंस थे। और s jaishankar ने उन क्वेश्चंस को आंसर भी किया और उतने ही वेग आंसर्स उन्होंने दिए। तो ये बेहद शर्म की बात है दोनों के लिए, विदेश मंत्री के लिए भी, कि एक इन्फ्लुएंसर्स को एंगेज कर रहे हैं जो ऐसी वीडियोस बना रहा है जिसमें लड़कियों को पटाने के तरीके बता रहा है, तो और ऐसे लड़के को भी जिसका कोई लेना देना नहीं है फॉरेन पॉलिसी, जिसको कोई समझ नहीं है, तो वो ऐसे सवाल पूछ रहा है। तो अंत में मैं कहना चाहूंगा कि ये एक ठीक ठाक शक्ल, गोरा रंग, कोई बाइसेप्स होना और फॉलोअर्स होना ही मतलब किसी विदेश मंत्री का इंटरव्यू करने का एक स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए। Thanks for watching.